हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का M S S S C notes में। तो सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद है सभी बढ़िया होंगे। और आप सभी को ये बता दें कि आपकी यूपी टेट 2021 की नई बैच हो चुकी है स्टार्ट। कहाँ पे? आपके M S S S C notes application पे। तो चलिए आज के इस टॉपिक में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, पहले तो आपको थोड़ा परिचय कराना ही पड़ेगा कि आखिर आप यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले जो आपका सब्जेक्ट है बाल विकास है ना, और भी जो सब्जेक्ट्स है उसमें क्या आता है, कैसे क्वेश्चंस रहते हैं और आपको कितने नंबर की तैयारी करनी है, ठीक है। तो थोड़ा सा आज हम परिचय करते हैं इसके विषय में। यूपी टेट में आपको जैसा कि पता है तो ये आपका एक पाठ्यक्रम हमने आपकी स्क्रीन पर रखा हुआ है, यूपीटीटी परीक्षा पैटर्न 2021, ये आपका लेटेस्ट सिलेबस है। और अगर इसके आधार पर देखा जाए तो इसके लिए जो है आपके पांच सब्जेक्ट रहते हैं, ठीक है। इसमें जो होता है आपका पांच सब्जेक्ट रहेगा। जैसा कि अगर पहले बात करें बाल विकास, जो कि मैं आपका पूरा कवर कराऊंगा, ठीक है, आपका सारा सब्जेक्ट एकदम टॉपिक वाइज क्लियर कराया जाएगा, आपको कहीं कोई समस्या नहीं होने वाली है, ठीक है, ये हमारी जिम्मेदारी है। तो पहले हम बात करेंगे बाल विकास एवं शिक्षण की बात करें। देखिए सुपर टेट और जो यूपी टेट होता है दोनों में अंतर यही होता है कि अगर हम यूपी टेट की बात करें तो यूपी टेट में आपका बाल विकास और शिक्षण दो चीज़ आती है, ठीक है। और जो अगर you super TET की बात करें तो उसमें एक टॉपिक और ऐड हो जाता है, वो है जीवन कौशल। तो अगर आप यूपी टेट पास कर लेते हैं तो जब आप यूपी सुपर टेट की तैयारी करेंगे तो उसमें आपको इसी में एक टॉपिक और पढ़ना रहेगा, जीवन कौशल। तो आपका सबसे पहला तो लक्ष्य यही होगा कि पहले हम यूपी टेट क्रॉस करें। जितने लोग अभी अगर आपने यूपी टेट क्वालिफाई नहीं किया तो पहले आपका पहला लक्ष्य ये होगा कि हम पहले यूपी टेट क्वालिफाई करें। तो आप लोग को मैं जो भी टॉपिक पढ़ाऊंगा, अगर मैं बाल विकास पढ़ाऊंगा, शिक्षण पढ़ाऊंगा, तो ये टॉपिक आपके सुपर टेट में भी काम आएगा, इस बात को याद रखिएगा। इसलिए जो भी मैं पढ़ाऊंगा उसकी आप लोग प्रॉपर नोट्स बनाते चलिएगा, क्योंकि जितने भी पॉइंट्स हैं सारे आपके एग्जाम के दृष्टि से जो सबसे महत्वपूर्ण होगा, जिसकी आने की सबसे ज़्यादा संभावना होगी, उसी टॉपिक को, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करते रहेंगे। तो ये आपका तीस नंबर का पूछा जाता है यूपीटीटी में, ठीक है। अगर लैंग्वेज की बात करें तो ये तो लैंग्वेज जो होता है कंपलसरी ही होता है। अगर हिंदी की बात करें, हिंदी आपको लेना ही लेना है, ये ऑप्शनल नहीं होता है। सीटेट में ऑप्शनल हो सकता है, कहीं कहीं लैंग्वेज वन में आप इंग्लिश ले सकते हो, लैंग्वेज वन में हिंदी ले सकते हो, तो वो सब उसमें अलग चीज़ें हैं। तो ये भी आपका तीस नंबर है। भाषा दो जो होता है ये आपका ऑप्शनल होता है, जिसमें कि आप उर्दू, इंग्लिश या संस्कृत में से कोई एक ले सकते हैं। मैक्सिमम लोग जहाँ तक है इंग्लिश या संस्कृत या अपनी अपनी जो भी भाषा है, तीन ही होती है, तीन में से कोई एक ले सकते हैं। तो ये भी आपका तीस नंबर है। अगला जो है आपका गणित, गणित तो आपका कंपलसरी है, इसे आपको लेना ही पड़ेगा यूपीटीटी में। इसकी भी एकदम बढ़िया तरीके से तैयारी कराई जाएगी, इसके लिए आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। मैथ भी आपका एकदम बेसिक लेकर चला जाएगा। पर्यावरण तो जैसा कि आपको पता है, कल भी आपका इसका सिलेबस जो है कल डिस्कस कराया गया था।
ये भी 30 नंबर का। तो इस तरीके से देखा जाए तो कुल 150 अंक जो है आपको यूपीटीटी में जो पेपर है आपका 150 नंबर का बनेगा। मैं आपको पढ़ाने क्या वाला हूँ, मैं आपको आज जो डिस्कस कराने वाला हूँ बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र का सिलेबस, और इसी पैटर्न के आधार पे हम पर डे एक एक टॉपिक को ख़त्म करेंगे और उसके बाद उससे रिलेटेड हम प्रैक्टिस भी कराएंगे। चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं हमारा जो टॉपिक है बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र। तो देखते हैं इसमें आपको पढ़ना क्या क्या है, ठीक है। इस सिलेबस के आधार पे आपको जो पहला टॉपिक क्या मिलेगा, बाल विकास का अर्थ, ठीक है। अगर बाल विकास का अर्थ की बात करें तो ये सब मैं आपको एकदम बेसिक, यानी कि ऐसा नहीं कि बस आपको कुछ भी ऐसे बता दिया। मैं देखूं, मैंने मतलब कि 2017 से अभी तक जितनी बार भी यूपी टेट हुआ है उसमें हमने आपको बहुत सारे क्लासेस प्रोवाइड किए हैं अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पे भी। तो उसमें उस आधार पे जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे वो मैं आपको अपने वीडियो में प्रोवाइड कराऊंगा। बाल विकास का अर्थ, उसके बाद आएगा आवश्यकता तथा क्षेत्र, यानी कि अगर हम चाइल्ड डेवलपमेंट की बात करें तो उसके बाद उसकी आवश्यकता कहाँ पड़ती है, बच्चों का विकास कैसे होता है, जैसे शैशवावस्था हुआ उसके बाद फिर क्या है। और ये भी जानते हो जो बाल विकास होती है ये आपके यानी कि भ्रूणावस्था, यानी जब बच्चा जन्म लेता है उसके पहले से गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक का जो अध्ययन है ये बाल विकास में किया जाता है। और शिक्षण शास्त्र क्या होता है, शिक्षण शास्त्र ये होता है कि बच्चों को कैसे पढ़ाया जाए, स्किल, टीचिंग स्किल की बात जो होती है वो आपके शिक्षण शास्त्र में होती है। बाल विकास में जैसे मानसिक विकास, शारीरिक विकास, संवेगात्मक विकास, ठीक है, तो ये सब जो डेवलपमेंट है वो कैसे हो रहे हैं, कितने रूप में हो रहे हैं, कितनी मात्रा में हो रहे हैं, कंपेयर के तौर पे यानी कि उसके में कितना हो रहा है, ये जो विभिन्नता होती है, व्यक्ति भिन्नता जो उसका टॉपिक होता है उसमें ये सारी चीज़ें भी आती हैं। तो ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। तो आवश्यकता तथा क्षेत्र ये बताएगा कि बाल विकास में आपका ये कहाँ पे इसकी आवश्यकता पड़ती है, कैसा है। और अगर इसकी अवस्थाएं अवस्थाएं जैसा कि मैंने आपको बताया, इसकी जो भी अवस्थाएं हैं यानी कि वही चार मुख्य एक हैं, एक है आपकी गर्भावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, ठीक है। तो इस तरीके से इसकी अवस्थाएं होती हैं। शारीरिक विकास पूछेगा इसमें, मानसिक विकास से प्रश्न पूछता है, संवेगात्मक विकास से पूछता है और भाषा विकास से प्रश्न भी इससे पूछता है। तो देखिए ये सारे क्या है, डेवलपमेंट के पार्ट हैं, ठीक है। तो इनसे आपके प्रश्न इस परीक्षा में पूछे जाते हैं। अभि अभिव्यक्ति क्षमता का विकास भी, इससे भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, इसमें इससे भी प्रश्न ज़रूर बनता है कि अभिव्यक्ति मतलब क्या होता है कि आप अपने शब्दों को किस माध्यम से लोगों के सामने प्रदर्शित कर रहे हो, कैसे प्रेजेंट कर रहे हो, ये आपकी अभिव्यक्ति क्षमता का विकास जो है इसी के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि कह लो पर्सनालिटी डेवलपमेंट, ठीक है, आपके व्यक्तित्व का विकास कैसे हो रहा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप लोग पढ़ेंगे। फिर आएगा सृजनात्मकता एवं सृजनात्मकता क्षमता का विकास। सृजनात्मकता यानी क्रिएटिविटी, बच्चे में क्या एक्स्ट्रा ऐसे गुण हैं जो और लोगों में नहीं है, ठीक है, विशेष गुण जिसे कह सकते हो। तो सृजनात्मकता, ये सब जो है आपको यहाँ पे पढ़ना रहेगा। और अगर बात करें इसमें और जो टॉपिक आएगा, बाल विकास के आधार एवं उनको प्रभावित करने वाले कारक, यानी कि कौन कौन सा आ, प्रकार है जो बच्चों के विकास को प्रभावित करता है, जैसे वंशानुक्रम एवं वातावरण, परिवार एवं पास पड़ोस। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो आप लोग इसमें पढ़ेंगे इसके कारक के रूप में। अगला जैसे कि अगर और देख लें, जैसे कि यही सब देखिए कारक में, जैसे पारिवारिक कारक हुआ, सामाजिक कारक हुआ, विद्यालय संचार माध्यम, ये सभी क्या है, बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारक है। कारक मतलब क्या होता है कि बच्चे का विकास किस वजह से प्रभावित हो रहा है, अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है, तो जिस जो वजह होती है वही जो होता है ये कारक कहलाता है, ठीक है। तो ये सब जो हम लोग इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। और इसका जो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट पार्ट आ चुका है वो है लर्निंग, सीखना, सीखने का सिद्धांत। अधिगम का जो सिद्धांत है ये समझ लीजिए पूरे यूपी टेट और बाल विकास की एक आधारशिला कह सकते हैं, क्योंकि इनसे प्रश्न हर बार पूछता है, बार बार पूछता है। अगर ये टॉपिक क्लियर नहीं है तो ये समझ लीजिए फिर आप लोग बाल विकास में बहुत ज़्यादा गड़बड़ करने वाले हैं, ठीक है। तो ये सब मैं आपका पूरा क्लियर कराऊंगा। अगला देखिएगा कि अगला जो टॉपिक है कि अधिगम का अर्थ प्रभावित करने वाले कारक। अभी मैंने बताया विकास को प्रभावित करने वाले, अब यहाँ पे अधिगम को प्रभावित करने वाले। अधिगम किसका हिस्सा है? शिक्षण का, ठीक है। तो ये है अधिगम का अर्थ और उसको प्रभावित करने वाले कारक, अधिगम की प्रभावशाली विधियां, अधिगम के नियम, जैसे कि थार्नडाइक के सीखने के नियम पूछा जाता है, मुख्य नियम, और इसमें आपके पावलोव के नियम है, स्किनर के नियम है, कोहलबर्ग के नियम है, जितने भी मनोवैज्ञानिक है सब इसी के अंतर्गत आ जाएगा, वो सब आपका मैं क्लियर कराऊंगा। और देखिए इसमें क्या पूछा जाएगा आपसे, ये पूछा जाता है, ये सिलेबस में आपका आएगा कि अधिगम के प्रमुख सिद्धांत तथा कक्षा शिक्षण में इनकी व्यवहारिक उपयोगिता। भाई अधिगम तो हमने करा दिया, फिर बालक उसको व्यवहार में कैसे ले आ रहा है, कैसे उसको प्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप लोग इसमें पढ़ेंगे, ठीक। और देखिए थार्नडाइक का प्रयास त्रुटि, सभी लोग इसके विषय में जानते होंगे, पावलोव का सिद्धांत, प्रतिक्रिया सिद्धांत, है ना, स्किनर का क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत, कोहलर का सूझ का अंतर्दृष्टि सिद्धांत, पियाजे का सिद्धांत, वाइगोत्स्की का सिद्धांत और उसके सीखने का वक्र। वक्र बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। मैं आपको ये बताऊंगा कि जो ऐसे वक्र वाला जो होता है, उन्नतोत्तर वक्र और मिश्रित वक्र, मतलब जितने भी इसके प्रकार होते हैं, कैसे विकास का दर जो है बढ़ रहा है, घट रहा है, वो सब मैं आपको टॉपिक वाइज क्लियर कराऊंगा। और देखिए क्या पूछेगा, सीखने में पठार, जैसे कि बच्चा अगर एस ए डब्ल्यू को क्या लिखता है, डब्ल्यू ए एस लिखता है, तो ऐसे क्वेश्चन बनेगा कि बच्चा किस प्रकार के अधिगम अक्षमता से ग्रसित है, तो ये आपके डिसलेक्सिया से ग्रसित है। ये सब आप लोग पढ़ेंगे किसमें, सीखने के पठार में। और क्या होता है, आ, इसका मतलब कि निराकरण भी करना है, कारण जानना है और उसका निराकरण कैसे करेंगे। ये तो हमने बता दिया कि बच्चे में ये सारी अक्षमताएं हैं, लेकिन उसका निराकरण कैसे करेंगे वो सब भी हमको यहाँ पे पढ़ना होगा। चलिए अब थोड़ा सा और जान लेते हैं शिक्षण एवं शिक्षण विशेषताएं, उनकी विधियां। जो शिक्षण वाला टॉपिक है, अभी ये पूरा प्योर टीचिंग से रिलेटेड आ गया। अब ये भी टॉपिक एग्जाम में पूछेगा। ये आपके एक समझ लो जैसे कॉमन सेंस की बात है, जो सीटेट वाले परीक्षा देते हैं, अगर आप लोग सीटेट का एग्जाम एक बार भी दियोगे तो उसमें देखोगे जो आपकी पैडागोजी आती है, ये पूरा पैडागोजी पे आधारित होता है। ठीक है, कॉमन सेंस आप इसको एक बार यूज़ कर लो कि हाँ अगर हम अपने आप को बच्चे के स्थान पर रख देते हैं तो हमारा आंसर निकल जाएगा। ये ऐसे ही टॉपिक होते हैं। जैसे कि अगर बात करें, इसमें क्या पढ़ना रहेगा, शिक्षण का अर्थ पढ़ना है, इसका उद्देश्य, संप्रेषण, शिक्षण के सिद्धांत, शिक्षण के सूत्र, शिक्षण की प्रविधियां, शिक्षण की नवीन विधाएं, उपागम, सूक्ष्म शिक्षण एवं शिक्षण के आधारभूत कौशल। तो ये सब जो है आपके इसके प्रकार हैं शिक्षण विधियों के। अब इसमें एक और नया टॉपिक ऐसे ऐड कर सकते हो जो है कि समावेशी शिक्षा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक होता है कि सभी को समान रूप से लेकर चलना, सभी को समान शिक्षा देना, निर्देशन एवं परामर्श इसमें आता है। और क्या आता है, शैक्षिक समावेशन से अभिप्राय पूछा जाता है इससे टॉपिक, पहचान, प्रकार, निराकरण, अपवंचित वर्ग, भाषा, धर्म, जाति, क्षेत्र, वर्ण, लिंग, शारीरिक क्षमता, दृष्टिबाधित, श्रवण बाधित एवं वाक अस्थिबाधित, मानसिक दक्षता। तो ये सब जो है आपके इस टॉपिक में पूछे जाएंगे, इनसे प्रश्न आते हैं। अगला जो टॉपिक आएगा आपका, समावेशन के लिए आवश्यक उपकरण, बच्चों को एक साथ शिक्षा देने के लिए हमें किस टेक्निक्स का प्रयोग करना है, इनसे प्रश्न पूछेगा। जो टीएलएम होती है, शिक्षण सहायक सामग्री, इनसे प्रश्न पूछता है और इनका प्रयोग कैसे होता है। समावेशित बच्चों का अधिगम जांचने के लिए आवश्यक टूल एवं तकनीकी क्या क्या है, ये ये आपका एक टॉपिक हो गया। ठीक है, और क्या पूछेगा, समावेशित बच्चों के लिए विशेष शिक्षण विधियां जैसे कि ब्रेल लिपि वगैरह, ये सब जो है इससे प्रश्न आएगा आपका। समावेशी बच्चों के लिए निर्देशन, परामर्श, अर्थ, उद्देश्य, प्रकार, विधियां, आवश्यकता एवं क्षेत्र, ये भी इसका टॉपिक है, याद रखिएगा। ये सब आप लोग नोट करते जाइए, या फिर एक काम करेंगे, इसकी पीडीएफ हम आपको यूपी टेट वाले जो चैट बॉक्स है वहाँ पे प्रोवाइड करा देंगे, तो आप लोग एक बार पूरा सिलेबस अच्छे से देख लीजिएगा। ठीक है, फिर जो आएगा आपका यहाँ पे मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश इलाहाबाद, इससे जो है एक प्रश्न जरूर बनेगा, इसलिए इसको भी आप लोग को तैयार रखना है। उसके बाद आएगा मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र, जो कि मंडल स्तर की बात होती है, इनसे भी एक प्रश्न पूछता है, इसलिए इसको भी आप लोग को तैयार करना होगा। नेक्स्ट जो आएगा जिला चिकित्सालय, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, यानी कि जो डाइट है, डाइट में किस तरीके से शिक्षण दिया जाता है और इसका कार्य क्या है, इनसे एक प्रश्न पूछता है। पर्यवेक्षण एवं निरीक्षण तंत्र, इनसे प्रश्न आता है। और क्या आता है, समुदाय एवं विद्यालय की सह, सहयोगी समितियां, सरकारी एवं गैर सरकारी संगठन, बाल अधिगम में निर्देशन एवं परामर्श का महत्व, ठीक है, अधिगम और अध्यापन, इससे देखिए क्या पूछा जाता है। चलिए, अधिगम और अध्यापन से बालक कैसे सोचते हैं, ये समझ लो एक तरह से कॉमन सेंस की बात है। अगर आपके सामने इनसे रिलेटेड जो प्रश्न आएगा वो आपके कॉमन सेंस से रिलेटेड रहेगा। बालक विद्यालय प्रदर्शन में सफलता प्राप्त करने में कैसे और क्यों असफल होते हैं, इनसे प्रश्न बनेंगे। ये सारे टॉपिक है दोस्तों, ठीक है। आप लोग देखोगे कहोगे सर जी इतना बड़ा सिलेबस है, बड़ा कुछ नहीं है, ठीक है, ये सिलेबस कुछ भी बड़ा नहीं है। जब मैं इसको टॉपिक क्लियर कराऊंगा एक एक टॉपिक, तो ये सारे सिलेबस बड़े ही आसानी से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। घबराना नहीं है, आपको पूरा पैकेज दिया जाएगा, यहाँ पे एक एक वीडियो आपको दिया जाएगा। अधिगम और अध्यापन की बुनियादी प्रक्रियाएं, बालकों की अधिगम कार्य नीतियाँ, सामाजिक क्रियाकलाप के रूप में अधिगम, अधिगम के सामाजिक संदर्भ, ये सब जो है टॉपिक आपके इसके अंतर्गत आता है। और एक जो टॉपिक इसमें और क्या बच रहा है, एक समस्या समाधान करता और एक वैज्ञानिक अन्वेषक के रूप में बालक को हम कैसे देख सकते हैं, इनसे प्रश्न बनता है। और क्या है जल्दी से देख लेते हैं। बालकों में अधिगम की वैकल्पिक संकल्पना, अधिगम प्रक्रिया में महत्वपूर्ण चरणों के रूप में बालक की त्रुटियों को समझना। तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ये आपको इस टॉपिक में, यानी जो यूपी टेट का जो सिलेबस है इसमें डिस्कस करना होगा, पढ़ना होगा, अच्छे तरीके से समझना होगा। और जैसे बोध और संवेदनाएं हैं, प्रेरणा और अधिगम है, और क्या क्या बचा है, अधिगम में योगदान देने वाले कारक जैसे निजी एवं पर्यावरणीय कारक। तो इस तरीके से ये जो है आपका कंप्लीट सिलेबस है बाल विकास का, ठीक है। तो आप लोग को इसी को पढ़ना है, टॉपिक वाइज पढ़ना है, एक एक टॉपिक हम पूरा क्लियर कराने वाले हैं, इसके लिए आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप सब क्या कर सकते हैं, मैं आपको मैसेज कर दूंगा, ठीक है। आप लोग हमसे जुड़े हैं, आपको हम चैट बॉक्स में इसकी पीडीएफ अवेलेबल करा देते हैं। बाकी सिलेबस तो आप लोगों को मैंने एक बार पूरा डिस्कशन करा ही दिया है। चलिए हम स्टार्ट करेंगे कल, यानी कि अपने अब पहले टॉपिक से, वो है बाल विकास का अर्थ। ये हमारा पहला टॉपिक होगा, ये हम अपने पहले टॉपिक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए, कोई भी समस्या होगी आप हमसे चैट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।